कि आज हम बात कर रहे हैं जिला गालियावाद से एक यहां की रिपोर्ट तिजार किये स्पेशल रिपोर्ट इसकी बज़े है कि 2022 में जवागा में चुनाव आ रहे हैं जिदान सब उत्तर प्रदेश के अंदर उसी के तहट यहां पर एक सह सर्यूर्ग का पद दिया गया है कि सचीदानन रोई जी जो की पूर्व में डियाएजी रिवेणी उत्तर परदेश में रहे हैं सरकार ने इनको जिल्मेदारी दी है यहां से संग्ठन का मज़्यूत करने की यहां से अपनी गरिमा को बरकरार भखने की भज़पा को वैसे दो भज़पा ने यहां पर पूरे म रॉय ने रिटायर्मेंट के बाद गाजबाद से भाजपा के सहसा योजग पत को ग्रहंड किया पार्टी को छेतर में मजबूत करने और कारेकरताओं में बल फूकने के लिए भी जनता ने सचेदनांद रॉय का दिल से सौगत किया राय साब को पूरवांचली होने का भी पूरा फाइदा मिलेगा राय साब ने अपनी गाजबाद में पहली कौनफरेंस की और जनता का बहुमत मिलते देख दो हजार बाइस का चुनाव लड़ने से भी गुरेज नहीं किया जैसे यह तो हमारी सरकार है सुसावर की सरकार है और जहां भी लोगों की दिक्कत है उनकी समस्याओं को सुना जाएगा यदि प्रसासन से दिक्कत है उनिस ववस्था से दिक्कत है या किसी अन्य भी सरकारी विवाग से दिक्कत है तो उसका समाधान उस विवाग से संपर क करेंगे और जो विकास के कारे हैं जहां पे गलियां नहीं हैं सड़के नहीं बनी हैं गंदगी है उसके समाधान के लिए जो रुई विवाग उसकारी को करता है उससे संपर करके और उसको कराएंगे गाजियाबाज में तो भारती जनता पार्टी का बहुत मजबूत आधार है पूरे उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी का आधार बिलकुल मजबूत है और पिछले बरस से 17 के चुनाव से अधिक सीतों से भारती जनता पार्टी 22 का चुनाव जीते गिए इसके साथ साथ उनका कहना है कि आगे पार्टी का फैसला होगा बैराल आगे क्या इस्थिती बनेंगी ये तो वक्त ही बताएगा